नमस्ते साथियों, आपका स्वागत है Sartatva चैनल पर। आज का हमारा विषय है आध्यात्मिक जागृति और आपके जीवन को बदलने वाले आयाम। यदि आपने अभी तक Sartatva को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यह आपके लिए एक सुनहरा अवसर है। घंटी का बटन दबाकर आप हमारे नए वीडियो की सूचनाएं प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
आध्यात्मिक जागृति एक ऐसी यात्रा है जो हमारे जीवन को मूल रूप से बदल देती है। यह हमारे सोचने, महसूस करने और कार्य करने के तरीके को प्रभावित करती है। इस वीडियो में हम उन आयामों की गहराई में जाएंगे जो आध्यात्मिक जागृति के दौरान खुलते हैं और चर्चा करेंगे कि वे हमारे जीवन को कैसे सकारात्मक रूप से प्रभावित करते हैं। आध्यात्मिक जागृति को कई आयामों में समझा जा सकता है। आइए उनमें से कुछ को देखें। आत्मजागृति। यह आध्यात्मिक जागृति का मूल आधार है। इसमें अपने विचारों, भावनाओं, शारीरिक संवेदनाओं और व्यवहार पैटर्न के बारे में गहराई से जागरूक होना शामिल है। आत्मजागृति के साथ हम अपने अहंकार से अलग होने लगते हैं और अपनी वास्तविक आत्मस्वरूप को समझने लगते हैं। ईश्वर या उच्चतर शक्ति से जुड़ा। आध्यात्मिक जागृति अक्सर ईश्वर या किसी उच्चतर शक्ति से जुड़ाव की भावना के साथ होती है। यह एक गहरा विश्वास या प्रेम की अनुभूति हो सकती है जो हमें इस संसार से परे किसी चीज से जुड़े होने का एहसास दिलाती है। जीवन का उद्देश्य खोजना। आध्यात्मिक जागृति के दौरान हम अक्सर अपने जीवन के सच्चे उद्देश्य के बारे में सवाल करना शुरू कर देते हैं। यह हमें उन चीजों को करने के लिए प्रेरित करता है जो सार्थक और अर्थपूर्ण हो, न कि केवल भौतिक सुखों के पीछे भागने में। करुणा और सहानुभूति। आध्यात्मिक जागृति से हमारा दिल खुल जाता है और हम दूसरों के प्रति अधिक करुणा और सहानुभूति महसूस करने लगते हैं। हम उनके दुखों को अपना समझते हैं और उनकी मदद के लिए प्रेरित होते हैं। क्षमा। क्षमा आध्यात्मिक जागृति का एक महत्वपूर्ण आयाम है। यह न केवल दूसरों को क्षमा करने के बारे में है, बल्कि स्वयं को भी क्षमा करने के बारे में है। क्षमा हमें अतीत के बोझ से मुक्त करती है और वर्तमान में शांति से रहने में सक्षम बनाती है।
वर्तमान क्षण में जीना। आध्यात्मिक जागृति हमें अतीत के पछतावे और भविष्य की चिंताओं से बाहर निकालती है। हम वर्तमान क्षण में जीना सीखते हैं, जहां जीवन वास्तव में घटित होता है। आइए अब कुछ उदाहरणों के माध्यम से इन आयामों को समझते हैं। मान लीजिए कि कोई व्यक्ति लगातार तनाव और असंतुष्टि का अनुभव कर रहा है। आध्यात्मिक जागृति के दौरान वह आत्मजागृति का अनुभव कर सकता है और महसूस कर सकता है कि उसका असंतोष भौतिकवादी चीजों के पीछे भागने के कारण हो रहा है। वह जीवन के उद्देश्य की खोज शुरू कर सकता है और पा सकता है कि उसका सच्चा सुख दूसरों की मदद करने में निहित है। इस जागृति के साथ वह करुणा और सहानुभूति विकसित कर सकता है और दूसरों की सेवा करने के लिए प्रेरित हो सकता है। आध्यात्मिक जागृति हमें भौतिक चीजों से परे सुख खोजने में मदद करती है। यह हमें आंतरिक शांति और खुशी का अनुभव कराती है जो बाहरी परिस्थितियों से प्रभावित नहीं होती है। आध्यात्मिक जागृति हमें वर्तमान क्षण में रहने और अतीत या भविष्य के बारे में चिंता करने से रोकती है। यह हमें तनाव और चिंता से मुक्ति दिलाने में मदद करती है। अध्ययनों से पता चला है कि आध्यात्मिक जागृति से शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य में सुधार हो सकता है। यह प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत कर सकती है, रक्तचाप को कम कर सकती है और दर्द को कम कर सकती है। आध्यात्मिक जागृति हमें दूसरों के प्रति अधिक करुणा और समझदार बनाती है। यह हमें बेहतर संचार और संघर्ष समाधान कौशल विकसित करने में मदद करती है, जिसके परिणामस्वरूप मजबूत और अधिक स्थायी रिश्ते बनते हैं। आध्यात्मिक जागृति हमें जीवन में उद्देश्य और अर्थ खोजने में मदद करती है। यह हमें उन चीज़ों पर ध्यान केंद्रित करने के लिए प्रेरित करती है जो वास्तव में महत्वपूर्ण हैं और हमें ऐसा महसूस कराती हैं कि हम किसी बड़ी चीज़ से जुड़े हुए हैं। आध्यात्मिक जागृति प्राप्त करने का कोई एक निश्चित तरीका नहीं है। यह एक व्यक्तिगत यात्रा है जो प्रत्येक व्यक्ति के लिए अलग होती है। हालांकि कुछ सामान्य तरीके हैं जो आपको आध्यात्मिक जागृति की दिशा में ले जा सकते हैं। ध्यान और प्रार्थना आपको अपने आंतरिक स्व के साथ जुड़ने और अपने विचारों और भावनाओं को शांत करने में मदद कर सकती है। योग और प्राणायाम शरीर और मन को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं, जिससे आध्यात्मिक जागृति के लिए अनुकूल वातावरण बनता है। पवित्र ग्रंथ ज्ञान और प्रेरणा का स्रोत हो सकते हैं।
वे आपको जीवन के बारे में एक नया दृष्टिकोण दे सकते हैं और आपको आध्यात्मिक विकास के मार्ग पर ले जा सकते हैं। सत्संग आध्यात्मिक रूप से जागरूक लोगों के साथ समय बिताने का एक तरीका है। सेवा दूसरों की मदद करने का एक तरीका है जो आपको अहंकार से मुक्त होने और करुणा विकसित करने में मदद कर सकता है। प्रकृति में समय बिताना आपको शांत और केंद्रित रहने में मदद कर सकता है। यह आपको जीवन के चमत्कारों की सराहना करने और अपनी आध्यात्मिकता से जुड़ने में मदद कर सकता है। आध्यात्मिक जागृति एक जीवन बदलने वाली यात्रा है जो हमें एक अधिक शांतिपूर्ण, खुशहाल और अर्थपूर्ण जीवन जीने में मदद कर सकती है। यह एक ऐसी यात्रा है जो सभी के लिए खुली है और इसे प्राप्त करने के लिए कोई एक निश्चित तरीका नहीं है। यदि आप आध्यात्मिक जागृति की ओर बढ़ने के लिए प्रेरित हैं तो अपने लिए सबसे अच्छा काम करने वाले तरीकों को खोजें और धीरे-धीरे आगे बढ़ें। याद रखें, आध्यात्मिक जागृति एक दौड़ नहीं है, बल्कि एक यात्रा है। इसका आनंद लें।
इस वीडियो में हमने आध्यात्मिक जागृति के कुछ आयामों और लाभों पर चर्चा की। आशा है कि इससे आपको यह समझने में मदद मिली होगी कि आध्यात्मिक जागृति आपके जीवन को कैसे सकारात्मक रूप से प्रभावित कर सकती है। यदि आप आध्यात्मिक जागृति के बारे में अधिक जानना चाहते हैं तो कृपया नीचे कमेंट्स में लिखें और हमें बताएं कि आप किस बारे में अधिक सुनना चाहते हैं। साथ ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट्स में जरूर बताएं। धन्यवाद और जय हिंद। मिलते हैं अगले वीडियो में।